Hello students, welcome to New Age Coaching, and today I am going to teach you about the usage of with and without, when to use with and when to use without, and how we can use it beautifully. Okay, so first of all I would like to read out two sentences. पहले मैं दो सेंटेंसेस पढ़ूंगा और आपको इसमें देखना है कि with का इस्तेमाल कैसे किया गया है और without का इस्तेमाल कैसे किया गया है। So the first one is, when the sky is overcast with clouds, the peacock dances with delight. आप देख रहे हो ना, इसमें with का इस्तेमाल दो बार है। When the sky is overcast with clouds, with clouds, the peacock dances with delight. The peacock dances with delight. तो इसका क्या मतलब है कि जब आकाश बादलों से भरा हुआ होता है, बादलों से भरा हुआ होता है, मोर खुशी से नाचता है। और हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर दो बार with का इस्तेमाल है इस सेंटेंस में, एक बार क्लाउड्स के साथ में और दूसरी बार डिलाइट के साथ में। One more sentence, has anyone seen a peacock without feathers? मैंने क्या कहा कि has anyone seen a peacock without feathers, कि क्या किसी ने मोर को बिना पंखों के देखा है, without feathers. So in the sentences given above, with relates sky and clouds, है ना। पहले सेंटेंस में with का रिलेशन किसके साथ में है, क्लाउड्स के साथ में है, स्काई के साथ में है, और दूसरी बार उसका डिलाइट के साथ में है। Similarly in the second sentence, without relates a peacock and feathers. और दूसरे सेंटेंस में क्या है कि हम लोग देख रहे हैं कि without का इस्तेमाल हुआ हाँ पर भी संबंध बताने के लिए हुआ है मोर और पंखों के बीच में, पिकॉक और फीदर्स के बीच में। Both with and without in these sentences are prepositions. What are these with and without? These are prepositions. और प्रीपोजिशंस क्यों इस्तेमाल होते हैं? दो शब्दों के बीच में संबंध बताने के लिए, रिलेशन बताने के लिए इस्तेमाल होते हैं। जैसे हम लोगों ने पहले सेंटेंस में देखा कि with का इस्तेमाल स्काई और क्लाउड्स के बीच में है, और दूसरे सेंटेंस में हम लोगों ने देखा कि पिकॉक और फेदर का रिलेशन बताने के लिए without का इस्तेमाल किया है। तो एक जगह पर अटैचमेंट की बात है, साथ होने की बात है, दूसरी जगह पर अलग डिटैचमेंट की बात है कि उसके बिना पिकॉक को without फीदर्स, पिकॉक को आपने बिना मोर के देखा है क्या, है ना। And when the sky is overcast with clouds, जब आकाश बादलों से भरा होता है।
So a preposition is a word which is used before a noun or pronoun to establish relation of that noun or pronoun with the other words in the sentence. तो प्रीपोजिशन होता क्या है? प्रीपोजिशन वो शब्द होता है जो किसी नाउन या प्रोनाउन के पहले हम लोग इस्तेमाल करते हैं और ये किसी दूसरे नाउन या प्रोनाउन के साथ में उसके रिलेशन को जाहिर करता है, बताता है। और बच्चों, मैं ये बात आपको साफ-साफ बता देना चाहता हूँ और आपको इसे नोट कर लेना चाहिए कि प्रीपोजिशन पार्ट्स ऑफ स्पीच का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, उसका एक बहुत ही अहम हिस्सा है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट, बहुत ही वाइटल कंपोनेंट है पार्ट्स ऑफ स्पीच का प्रीपोजिशन। और जो बच्चे, आ, BiharBoard से पढ़ाई कर रहे हैं, CBSE बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हैं, ICSE बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हैं या किसी भी बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हैं, वो देखेंगे कि सिक्स क्लास ऑनवर्ड्स, छठी क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक के बीच में अक्सर जब ग्रामेटिकल पोर्शन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चन प्रीपोजिशंस के बारे में होते ही होते हैं। मैंने अभी-अभी बोर्ड के ये इंटरमीडिएट के एग्जामिनेशंस में देखा, BiharBoard के इंटरमीडिएट के एग्जामिनेशंस में, कि उसमें जो 100 क्वेश्चन थे ऑब्जेक्टिव वाले, उसमें मुझे लगता है 10 से 15 क्वेश्चंस तो प्रीपोजिशंस को लेकर के ही थे। बिल्कुल मैंने देखा है। तो प्रीपोजिशन बहुत ही वाइटल कंपोनेंट है आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच का, इसे आपको बड़े अच्छे से कमांड लेकर के पढ़ना चाहिए, इसके बारे में आपकी अच्छी खासी जानकारी होनी ही चाहिए और ये बहुत ज़रूरी है। So once again I am back to with and without, चूँकि आज का जो लेक्चर है ये टाइनी लेक्चर विथ और without की यूजेस के बारे में है। With is used in the sense of having, whereas without gives the sense of not having. तो क्या कहा मैंने कि with is used in the sense of having, किसी चीज के होने के बारे में, साथ होने के बारे में जब बात हो, ये सेंस अप्लाई करना हो, in that case we will use with, whereas without gives the sense of not having. I am running without shoes, तो आप समझ रहे हो ना कि मैं बिना जूतों के दौड़ रहा हूं। With is used also in the sense of company or togetherness to show an association with an instrument or any other object. With का इस्तेमाल हम लोग तब भी करते हैं जब हम किसी के साथ में होने की बात करते हैं। I am going to market with Seema, मैं सीमा के साथ मार्केट जा रहा हूँ। I am playing a chess match with Rakesh, मैं राकेश के साथ में शतरंज का मैच खेल रहा हूँ।
तो आप लोगों ने यहाँ पर गौर किया कि हम लोग कैसे with और without का इस्तेमाल कर रहे हैं। For example I am going to discuss some more sentences. कुछ और भी सेंटेंसेस मैं रीड आउट कर रहा हूँ, आपको देखना है कि इसमें क्या प्रॉपर यूज है with का और without का, कब आपको with इस्तेमाल करना है और कब without इस्तेमाल करना है। First one is he shot the bird with और without ए गन। तो यहाँ पर क्या होगा, with ए गन और without a gun. A diabetic usually takes tea with और without शुगर। तो यहाँ पर भी आपको चेक करना है कि with का इस्तेमाल कब करेंगे, without का इस्तेमाल कैसे करेंगे। We write with a pen और पेंसिल, और we can say that we write without a pen और pencil. Sentence number 4, the old man had lost his stick, he went on walking with a stick और without ए स्टिक। क्या होगा यहाँ पे? डेफिनेटली यहाँ पर without ए स्टिक होगा। She was going to market with her husband, और यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि she was going to market without her husband, she was going to market with her sister, she was going to market with her friend, she was going to market without her husband, she was going to market without her sister, ऐसा भी कह सकते हैं। तो मेरा ये चैप्टर, ये टॉपिक डिस्कस करने का मतलब यही है कि आप अच्छे से समझ लो कि when and how to use with and without, कि हमें with का इस्तेमाल कैसे करना है, कब करना है, कैसे इसकी सूटेबिलिटी होगी हमारे सेंटेंसेस में। और अगली बात यही है कि जब तक आप with और without का प्रॉपर यूज़ नहीं करोगे अपने बोलने में, रीडिंग स्किल्स में, लिसनिंग स्किल्स में, राइटिंग स्किल्स में, तब तक आप with और without के बारे में कॉन्फिडेंट नहीं हो पाओगे, श्योर नहीं हो पाओगे। तो आपको फिलहाल आप ऐसा तो कर ही सकते हो वर्कआउट के लिए, एक्सरसाइज के तौर पर, कि आप अपनी कॉपी में you have to write 20 sentences using with and you have to write 20 more sentences using without. मैं कहना चाहता था with without, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता ना। तो आपको 20 सेंटेंस लिखने हैं with को इस्तेमाल करते हुए और 20 सेंटेंस लिखने हैं without को इस्तेमाल करते हुए। तो ठीक है बच्चों, जल्दी ही हम लोग GrammarTalk सीरीज के एक नए लेक्चर में मिलेंगे, जहां पर हम लोग फिर से सीखेंगे English grammar को बड़े ही सिंप्लीफाइड अंदाज में, बड़े ही आसान तरीके से, और उसे हम उस दिन के बाद से कैसे अपने spoken English में, रिटन इंग्लिश में इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि हमारी इंग्लिश पहले से बेहतर हो सके, ये भी बताऊंगा मैं आपको। तो जल्दी मिलते हैं GrammarTalk सीरीज़ की नए लेक्चर में। तब तक आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसका नाम है new age coaching. So good night बच्चों, टेक केयर, बाय बाय।